बेनिफिशियरी स्टेटस ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले कुछ बातों का ध्यान रखना है। तो यहाँ पर आपकी आधार डेमो ऑथेंटिकेशन सक्सेस होना चाहिए, ई के वाई सी यस होना चाहिए, एलिजिबिलिटी आपकी यस होना चाहिए, पेमेंट मोड आपका आधार दिखा रहा होगा, P F M S bank आपका एक्सेप्ट दिखाना चाहिए, लैंड सीडिंग यस होना चाहिए। अगर ये डिटेल सभी बिल्कुल सही दिखा रहा है तभी आपका अगली किस्त का प्रोसेस शुरू होगा, अन्यथा आपका ऑटोमेटिकली ही खाली स्टेटस दिखाएगा, आपको पैसा नहीं मिलेगा जब तक आप इन चीज़ों को सुधार नहीं करवा लेते। अब इनको सुधार करवाने का प्रोसेस हमने हमारे चैनल पर बता रखे हैं, तो आप हमारे साथ ज़रूर जुड़िएगा। अब नीचे की तरफ आते हैं। अब यहाँ पर आप देख लीजिए इस किसान को जो पैसा मिला है, आप देख लीजिए यहाँ पर इकतीस पाँच दो हज़ार बाईस यानी इसको दसवीं किस्त के समय जो किस्त मिली थी, यहाँ पर दसवीं किस्त देख लीजिए, इस किसान को ग्यारहवीं किस्त के समय मिल चुकी थी जब प्रधानमंत्री जी ने जारी की थी। अब ग्यारहवीं किस्त के तौर पर इस किसान को यानी बारहवीं किस्त के समय ग्यारहवीं किस्त मिली थी सत्रह अक्टूबर को, तो वो भी इस किसान को मिल चुकी है। पेमेंट प्रोसेस दिखा रहा है, यानी बैंक खाते में पैसे आ चुके हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं सत्रह अक्टूबर वाली किस्तें मिल चुकी है। अब आगे जो जनवरी माह में चाहे बीस जनवरी को मिलो, चाहे पच्चीस जनवरी को मिलो या फिर फरवरी माह में मिलो, जो तेरहवीं किस्त अभी मिलने वाली है बहुत ही जल्द, उसकी जगह यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले इतने दिन waiting for approval by state दिखा रहा था, अब यहाँ पर इनका वेटिंग फॉर अप्रूवल हटकर R F T sign by state दिखाने लग गए। आप यहाँ पर लाइव देख सकते हैं इकतीस पाँच दो हज़ार बाईस को किस्त मिली थी, वो भी मिली है, और सत्रह अक्टूबर वाली किस्त पेमेंट प्रोसेस दिखा रहा है, यानी किस्त मिल चुकी है। और यहाँ पर आप बारहवीं किस्त देख सकते हैं जो तेरहवीं किस्त के समय मिलने वाली है बहुत ही जल्द, उसमें आर एफ टी साइन हो चुका है। अब बहुत सारे ऐसे किसान भी हैं जिनका अभी तक खाली स्टेटस दिखा रहा है, प्रोसेस शुरू नहीं हुआ है। उन किसानों का भी मैं स्टेटस आपके सामने ओपन कर लेता हूँ। तो इस किसान का आप स्टेटस देख सकते हैं, इसको आठवीं किस्त मिली थी जब प्रधानमंत्री जी ने बारहवीं किस्त जारी की थी, उस समय सत्रह अक्टूबर को यहाँ पर देख सकते हैं दो हज़ार बाईस में मिली थी। अब इनको जो आठवीं किस्त मिलनी है यानी नौवीं किस्त मिलनी है, उसकी जगह अभी तक खाली दिखा रहा है, कुछ भी शो नहीं कर रहा है, या ना ही तो अभी तक कोई वेटिंग फॉर अप्रूवल आया है, ना ही आर एफ टी आया है, और अभी तक कुछ भी नहीं दिखा रहा है, ना ही प्रोसेस शुरू दिखा रहा है, यानी जो भी waiting for approval R F T F T O कुछ भी नहीं दिखा रहा है। तो इसका मतलब क्या है, ये खाली क्यों दिखा रहा है? अब किसान की चिंता ये बढ़ जाती है कि किस्त आने का समय हो चुका है और हमारा स्टेटस खाली क्यों है। इसी के बारे में आपको एक कन्फर्म बात बताऊँ तो अभी तक PM Kisan Yojana में लगभग पचास परसेंट किसानों का है वो वेरिफिकेशन शुरू हुआ है। उस पचास परसेंट ऐसे किसान हैं जिनके हम रोजाना स्टेटस चेक करते हैं तो उनका अभी तक खाली स्टेटस दिखा रहा है। ये एक किसान की प्रॉब्लम नहीं है, अगर कुछ किसानों की प्रॉब्लम होती तो हम समझ पाते कि कोई समस्या की वजह से ये खाली दिखा रहा है, लेकिन 50 परसेंट का प्रोसेस शुरू हो चुका है, 50 परसेंट का भी प्रोसेस शुरू नहीं हुआ है, तो इसमें किसान को घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये सरकार की प्रॉब्लम है, ये सरकार लास्ट टाइम पर अपडेट करेगी, इसे किसान को कुछ भी काम नहीं करना होगा। अगर किसान की जो मैंने डिटेल बताई है जैसे ई के Y C, land seeding, P F M S bank और एलिजिबिलिटी, ये सब चीज़ें सभी सही है तो इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, किसान को पैसा ज़रूर मिलेगा। आप हमारे साथ जुड़िए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। धन्यवाद किसान मित्रों, मिलते हैं अगले वीडियो में।